नमस्कार, मैं शांतनु श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं INS24 NEWS। अभी हम मौजूद हैं आज़ाद नगर में, जहां डॉक्टर डी नाथ की गली में। ये वार्ड नंबर 26 है, वार्ड नंबर 26 है और इस यहाँ पे उप मेयर के प्रत्याशी साजिद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत सारे समर्थक यहाँ इनके पास हैं। आइए, यहाँ चाय पे चर्चा हो रही थी तब तक हम यहाँ पहुँचे। आइए इनसे बात करते हैं कि अगर ये उप मेयर बनते हैं तो क्या करेंगे, क्या सोच है इनकी। बहुत बहुत स्वागत है साजिद सर आपको हमारे तमाम दर्शकों की तरफ से।
बहुत बहुत धन्यवाद शांतनु जी, आप बेबाक आदमी हैं और आप हमेशा जो है अच्छा इंटरव्यू लेते हैं लोगों का, मैं देखता हूं आपको। अभी तो यहाँ पे जो है वार्ड नंबर 26 की जनता चाय पे चर्चा कर रही थी। वो आपस में इन लोगों की बैठक थी कि भाई चाय पे चर्चा की जाए, वार्ड की क्या समस्या है और जो है इसका निदान कैसे होगा। मैं जो है कंपेन में था, यहाँ पे पहुँच गया, इत्तेफाक से इन लोगों से मुलाकात हो गई। आ, सभी लोग जो है इनसे जो है बात भी कुछ हुई। यहाँ के जो बुनियादी चीज़ है और यहाँ की नहीं बुनियादी चीज़ जो जो प्रॉब्लम यहाँ का है वो सिर्फ इस मोहल्ले का नहीं है, लगभग 46 वार्ड और पूरे शहर का प्रॉब्लम है। जो आप ये समझ लीजिए कि ये प्रॉब्लम जो है इसका अगर निदान नहीं किया गया, ये शहर जिस तरह पाँच साल झेली है लगातार, दो साल खींचातानी में जो आ, कमेटी लास्ट कमेटी चली है और तीन साल जो है कोरोना काल में जिस तरह से पूरा शहर का हालत रहा है और आज जो हालत है, 25 साल शहर पीछे हो चुका है। ये 25 साल का जवाब कौन देगा, ये बताइए आप शांतनु जी। ये 25 साल पीछे करने का, शहर बैक करने का जिम्मेदार कौन है? ये वही लोग जो कुर्सी पे बैठे थे, शहर को चला रहे थे, वही लोग जिम्मेदार हैं जिन्होंने शहर को लाकर जो है ऐसे जगह पे खड़ा कर दिया जो मोतिहारी 25 साल आगे होना चाहिए वो 25 साल पीछे है। आज जो समस्या शहर का है, आप इनसे पूछ लीजिए, यहाँ पे तमाम 26 के वार्ड के लोग हैं, यहाँ पे सम्मानित जनता है। ये इन लोगों का की समस्या मैं सुन रहा था। आप इतना समझिए कि लगभग हर वार्ड की समस्या, नाली की में पानी का निकासी, ड्रेनेज सिस्टम का प्रॉब्लम जो है, सड़क का निर्माण नहीं हुआ है और बिजली का है और तमाम तरह की बुनियाद, कचरा जो है वैसे ही फेंका हुआ है, कचरा उठाने वाला कोई नहीं है, कचरा प्रोसेसिंग प्लांट बंद पड़ा हुआ है। और ये जो चीज़ चल रही है, आप समझिए, इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। इनके पास शहर के डेवलपमेंट के लिए, नई कॉलोनी के डेवलपमेंट के लिए, यहाँ के विकास के लिए, पुरानी कॉलोनियों में कैसे इसको डेवलप किया जाए ताकि यहाँ जो है रहने वाले लोग उनकी सुविधा सही से मिल सके और सही सुविधा हम दे सके। टैक्स तो ये देते हैं, यहाँ की जनता तो टैक्स दे रही है, नगर परिषद लेते आई है, आज नगर निगम बना है तो डबल टैक्स लेगी, शायद ट्रिपल टैक्स ले ले, तो टैक्स तो जनता दे ही रही है। टैक्स के एवज में इनको कोई सुविधा नहीं मिल रहा है, कोई सुविधा मुहैया नहीं कर रहा है। बाकी मैं नहीं कहूँगा, यहाँ की सम्मानित जनता यहाँ पे खड़ी है, इनसे आप पूछ सकते हैं कि यहाँ की समस्या और पूरे मोतिहारी की समस्या क्या है। सिर्फ टैक्स देंगे ये, इनको सुविधा नहीं दी जाएगी। और ऊपर जो चोर ये लोग बैठे हुए हैं, चोरी करते हैं, नीचे से लेके ऊपर तक, सड़क बनाने से लेके नाला निर्माण से लेके तमाम चीज़ों में जो चोरी करते हैं, क्या वो जवाबदेह नहीं है? जो थर्ड क्लास की सड़क बना देते हैं, छः महीने में सड़क टूट जाती है, तीन महीने में नाला टूट जाता है, स्लैब टूट जाता है, सफाई करने वाला कोई नहीं है, कौन जवाबदेह है इसका? पाँच साल का मेंटेनेंस होता है सड़क बनाने के बाद, नाला का, सड़क का निर्माण के पाँच साल का मेंटेनेंस है, लेकिन छः महीने तो कोई पूछने वाला नहीं है। क्या सबने जो है पैसा फिक्स कर रखा है क्या, कमीशन फिक्स कर रखा है क्या? और आम जनता बेवकूफ़ है, कमीशन खोर बैठे हुए हैं नीचे से लेके ऊपर तक, लेकिन आम जनता को देखने वाला कोई नहीं। आम जनता के टैक्स की चोरी करते हैं वो लोग बैठ के वहाँ पे, आप समझिए लिटरली टैक्स की चोरी करते हैं और अपना पेट भरते हैं, अपनी प्रॉपर्टी बढ़ाते हैं, लेकिन उनको आम जनता से कोई ये नहीं सरोकार, सब ये नहीं है, कोई मतलब नहीं है। तो इसका जवाब दे अब तो जनता डिसाइड करेगी ना, अब तो नगर निगम हो गया, डायरेक्ट जनता को चुनना है अपना प्रतिनिधि, उप महापौर और महापौर और वार्ड काउंसलर तो जनता को चुनना है। फिर ये बेचैनी कैसी? इनमें तो बेचैनी है ना कि ये तो डायरेक्ट जनता, पहले जो है वार्ड पार्षद जो है जाते थे चुन के, लूट खसोट का मामला था, पैसे के लेन देन से जो है चेयरमैन वाइस चेयरमैन बन जाते थे। आज ये बेचैनी आप समझिए मोतिहारी शहर में जो उस तरह के लोग जो सोच रखते थे और जो पैसे की बुनियाद पे बन जाते थे आप वहाँ पे चेयरमैन वाइस चेयरमैन, आज उनमें बेचैनी है। आज जनता के पास जा रहे हैं तो जनता उन्हें जवाब दे रही है और वोट के शक्ल में भी जवाब देगी उन लोगों को, और वोट के शक्ल में जनता जवाब देगी। सही चुनाव होगा, ये किसी पार्टी की बुनियाद पर चुनाव नहीं है, ये व्यक्ति का चुनाव है जो सही व्यक्ति जो शहर का विकास कर सकता है। शांतनु जी, इस बात को आप समझ लीजिए, जो शहर का विकास करेगा, जिसका रोड मैप होगा शहर के विकास के लिए, नई कॉलोनी के लिए रोड मैप होगा, कचरा प्रोसेसिंग प्लांट के लिए रोड मैप होगा, कचरा को कैसे डंप किया जाना है इसके लिए जो है उसका मालूम होगा कि क्या करना है इसके लिए। सड़कें जो जाम पड़ी हुई हैं, नाला जो जाम पड़ा हुआ है, उसको ड्रेनेज सिस्टम को प्रॉपर कैसे किया जाए, इसका जो है रोड मैप जिसके पास होगा वही जो है चुन के आने का हकदार है। ये 25 साल जो आ, मोतिहारी को इन लोगों ने पीछे कर दिया, इसका जवाब दे कौन है, कौन जवाब देगा? बाकी आप, मैं जनता के ऊपर छोड़ता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि साजिद हुसैन को चुनकर आइए, मेरा चुनाव चिन्ह लट्टू छाप है, 22 नंबर पे उप महापौर का मैं प्रत्याशी हूँ। मैं इनसे ये नहीं कहता कि जनता जो खड़ी है वार्ड नंबर 26 की, मैं इनसे ये नहीं कहता कि साजिद हुसैन को चुनिए, चुनिए वैसे लोगों को जो शहर का विकास कर सके सही मानों में। मैं ये कहता हूं कि एक शिक्षित पढ़े लिखे लोगों को चुनिए जो शहर का विकास कर सके।
जिंदाबाद।
तो आप बाकी जो है।
ये थे साजिद हुसैन साहब, और मैं इन इनके विचारों को सुनकर लगता है कि बिल्कुल इन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि लूट खसोट करने वाले और जो बेईमान व्यक्तित्व के लोग हैं आप उन्हें न चुने और सच्चे उम्मीदवार को चुने।